Rajya Sabha सांसद सरोज पांडे ने अकलतरा की खराब सड़क को लेकर सोशल मीडिया में एक वीडियो अपलोड किया है, जिस पर कैबिनेट मंत्री अमरजीत भगत का बयान अब सामने आया है। उनका कहना है कि सांसद सरोज पांडे को रायपुर के स्काई वॉक में खड़े होकर फोटो खिंचवाना चाहिए और फिर इसे सोशल मीडिया में भी वायरल करना चाहिए ताकि अपनी सरकार के भ्रष्टाचार के कार्यों को भी जनता के बीच वो ला सके। मंत्री भगत ने यह भी कहा कि भाजपा नेताओं को आमजनों की समस्याओं को भी ज्यादा से ज्यादा पोस्ट करना चाहिए, जिससे केंद्र की विफलताओं को सामने लाया जा सके। बता दें कि पिछले दिनों सांसद सरोज पांडे ने अकलतरा में खराब सड़क को लेकर सोशल मीडिया पर वीडियो अपलोड करते हुए कहा था कि गड्ढे में सड़क है या फिर सड़क में गड्ढा है, ये समझ में ही नहीं आता।
हम सब खड़े हैं अकलतरा विधानसभा के कोरबा जाने वाली रोड बिलौदा के ऊपर इतने बड़े गड्ढे हैं। गड्ढे में सड़क है या सड़क में गड्ढा है, ये समझ में नहीं आता।
सरोज पांडे जी से आग्रह है कि कभी जो है स्काई वॉक में भी खड़ा होकर के फोटो खिंचवाएं तो अपने असफलता का जो स्मारक है वो भी दिखेगा लोगों को। कि आप जो केंद्र की विफलता है, सभी रेलवे स्टेशनों में जो लोग ट्रेन के इंतजार में परेशान रहते हैं उनका भी फोटो लेकर के पोस्ट करिए।
चलिए, वो वीडियो तो आपने सोशल मीडिया में शायद देखा ही होगा जो सांसद सरोज पांडे का है, और उस पर क्या अमरजीत भगत की प्रतिक्रिया है ये भी आपने देख लिया। और इस खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे सहयोगी सौरभ परिहार इस वक्त हमारे साथ जुड़ रहे हैं, उनसे जानकारी लेंगे। सौरभ, जिस तरह से सियासत देखी जा रही है अब छत्तीसगढ़ में, एक तरफ बीजेपी जो है उसका प्लान सोशल मीडिया लाइव चालू हो चुका है और अब उस पर सियासत भी गर्मा गई है, लेकिन अगर एक तरह से देखा जाए तो स्काई वॉक से भी जनता को उतनी परेशानी हो रही थी और खराब सड़कों की वजह से भी जनता को वही परेशानी हो रही है। इसका समाधान शायद दोनों पार्टियां निकाल पाए।
बिल्कुल सही कहा रचना आपने। जिस तरीके से पिछले कुछ दिनों से भाजपा लगातार जो है समस्याओं को लेकर जनता के बीच जा रही है और ज़्यादा से ज़्यादा राज्य सरकार को घेरने की प्रयास कर रही है, कोशिश कर रही है। और एक बार फिर से जो है हमने देखा कि सरोज पांडे ने यही किया है कि जो अकलतरा की सड़क है उसको लेकर उन्होंने वीडियो अपलोड किया है, लेकिन उस पर जो है मंत्री अमरजीत भगत का जबरदस्त तरीके से पलटवार आया और उन्होंने कहा है कि स्काई वॉक पर खड़े होकर जो है ये करना चाहिए। और आप देखिए यही स्काई वॉक है, राजधानी रायपुर में यही स्काई वॉक बनाया गया था भाजपा शासन काल के समय, और जिसको लेकर अभी भी जो है कांग्रेस और भाजपा के बीच जो है जबरदस्त जुबानी जंग जारी है। और इसको लेकर हर समय जो है कांग्रेस और भाजपा जो है एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगाते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं अब आने वाले समय में जो है पुरानी सरकार के जो कामकाज है वो फिर से कांग्रेस के द्वारा उठाए जाएंगे। किस तरीके से भ्रष्टाचार हुए हैं, जो बार बार आरोप कांग्रेस लगाती है, उसकी जांच भी हो सकते हैं। जैसे स्काई वॉक की मैं बात बताऊं कि स्काई वॉक के जांच के लिए जो है कांग्रेस के नेताओं ने मुख्यमंत्री से आवेदन भी किया है। लेकिन कुल मिलाकर यही है यहाँ पर रचना की आने वाले समय में 2023 काफी नजदीक है। कांग्रेस और भाजपा जो है किसी भी मुद्दे को जो है घेरने के लिए, एक दूसरे को घेरने के लिए छोड़ेंगे नहीं। ऐसे में कोशिश हो जा रही है कि कैसे एक दूसरे को जो है उनके कार्यों के हिसाब से घेरा जाए और आप यही देखने को मिल रहा है।
बिल्कुल सही कह रहे हैं आप सौरभ। मिशन 2023 की तैयारी में जुटे हुए हैं, बहुत ही एक्टिव मोड में दोनों ही पार्टियां नजर आ रही हैं और सियासत भी नजर आ रही है, लेकिन जो जनता है, जनता जवाब चाहती है, समाधान चाहती है। तो बातचीत के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।